लॉक्डाउन फोर लागू होने के बाद ऐसे कई प्रवासी मजदूर जो दिल्ली के अलग-अलग इलाकों में काम करते थे अब उनका भी सब खत्म होता जा रहा है इस वक्त दिल्ली के मंडी हाउस पर बिहार जारखंड और बंगाल के 35 से 40 मजदूर यहां बैठे हैं जिनको पुलिस आगे नहीं जाने दे रही है यह सब मजदूर वो है जो दिल्ली के अकबर रोड पर जो वानिज भवन बन रहा है उसमें काम करते थे और लगातार लोगडाउन 3 तक यह लोग वहीं पे रहे और इनका यह कहना है कि इन्होंने 15 दिन पहले दिल्ली की पुलिस आई थी वहां पे और इन लोगों को यह कहा था कि आप सब लोग रेजिस्ट्रेशन करा लीजिए और धीरे धीरे आप लोगों को आपके घर के तरफ भेज दिया जाएगा लेकिन लोगडाउन फोर्ट लागू होने के वावजूद इन लोगों को कोई इन लोगों की सुध लेन हैं वानिजभवन बन रहा है वहां पे दिल्ली केखवरोड पे और वहां काम कर रहे थे अब ये लोग अपने अपने घर पैदल जाना चाहते हैं जाएसे मिलेगा सर किस क्या करेंगे यहां भी मर नहीं है इस अच्छा जहां तक जा सकते हैं पैसे रुपे हैं पैसे इसे नहीं है तो ट्रेन में चल दी उससे क्यों नहीं जाते हैं पैदल जाएगा तो बहुत इन लगी है अब यहां जाना चाहा है तो क्यों जाना चाह रही है पैदल कैसे इतना दून जाना है गाड़ी नहीं मिल रहा है गाड़ी नहीं मिल रहा है प्रेंज जो चल रहा है वह देने से मना कर रहा है ऐसे में इनके पास घर वापिस लोट जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा हुआ है अजेजा, Go News दिल्ली